प्यारे doston, आज हम आपको एक गरीब नेक शख्स का walkya सुनाने वाले हैं जिसने अपनी और अपने घर वालों की भूख मिटाने के लिए एक बेकार Machhli खरीद ली और जब घर जाकर उस Machhli को उसने काटा तो Machhli के अंदर कुछ ऐसा निकला जिसको देखकर आप हैरान रह जाएंगे। तो चलिए देखते हैं आज की ये video. Doston, एक गरीब शख्स बहुत इबादत गुजार और कसीरुल याल था। घर का खर्च वगैरह इस तरह से चलता था कि घर वाले उनकी रस्सियां बनाते और वो उन्हें बेचकर खाने पीने का सामान लेकर आता। जितना उन्हें मिल जाता वो उसी को खाकर अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते। हमेशा की तरह एक मर्तबा वो नेक शख्स ऊन की रस्सियां बेचने बाजार गया और जब रस्सियां बिक गई तो घर वालों के लिए खाने का सामान खरीदने लगा। इतने में उसका एक दोस्त उसके पास आया और कहने लगा, मैं सख्त हाजतमंद हूं, तुम मुझे कुछ रकम दे दो। तो उस रहमदिल इबादत गुजार शख्स ने वो सारी रकम उस ज़रूरतमंद को दे दी और ख़ुद खाली हाथ घर लौट आया। जब घर वालों ने पूछा कि खाना कहाँ है तो उसने जवाब दिया कि मुझसे एक ज़रूरतमंद ने सवाल किया कि वो हमसे ज़्यादा हाजतमंद था, लिहाजा मैंने सारी रकम उसको दे दी। तो घर वालों ने कहा कि अब हम क्या खाएंगे, हमारे पास तो घर में कुछ भी नहीं है। उस नेक शख्स ने घर में इधर उधर नज़र दौड़ाई तो उसे एक टूटा हुआ प्याला और घड़ा नज़र आया। तो उसने वो दोनों चीज़ें ली और इस उम्मीद के साथ बाजार की तरफ चल दिया कि शायद उन्हें कोई ख़रीद लेगा और मैं कुछ खाने का सामान ले आऊँगा। चुनांचे वो बाजार पहुंचा, लेकिन किसी ने भी उससे वो टूटा हुआ प्याला और घड़ा ना खरीदा। इतने में वहां से एक शख्स गुजरा जिसके पास एक खराब Machhli थी जो फूली हुई थी। Machhli वाले ने कहा कि तू मेरा खराब माल अपने खराब माल के बदले खरीद ले, यानी कि ये टूटा हुआ प्याला और घड़ा मुझे दे दे और मुझसे फूली हुई खराब Machhli ले ले। उस आबिद शख्स ने यह सौदा मंजूर कर लिया और खराब Machhli लेकर वो घर पलट आया और Machhli को घर वालों के हवाले कर दिया। जब उन्होंने उस Machhli को देखा तो वो कहने लगे कि हम इस बेकार Machhli का क्या करें। तो उस इबादत गुजार शख्स ने कहा, तुम इसे भून लो, हम इसे ही खा लेंगे। अल्लाह पाक की ज़ात से उम्मीद है कि वो मुझे रिज़्क ज़रूर अता करेगा। चुनांचे घर वालों ने Machhli को काटना शुरू कर दिया और जब उसका पेट चाक किया तो उसके अंदर से एक निहायत कीमती मोती निकला। घर वालों ने उस आबिद को खबर दी और उन सब ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। और फिर उसके बाद जब सुबह हुई तो वो आबिद शख्स उस मोती को लेकर जौहरी के पास गया और उससे पूछा कि इस मोती की कीमत क्या होगी। जब जौहरी ने वो मोती देखा तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गई और वो हैरान होकर कहने लगा कि तुम्हारे पास ये मोती कहाँ से आया। उसने एक आदमी ने जवाब दिया कि हमें अल्लाह पाक ने ये रिज़्क अता फरमाया है। जौहरी ने कहा, ये तो बहुत कीमती मोती है, मैं तो इसके सिर्फ तीस हजार दिरहम कीमत ही अदा कर सकता हूँ, लेकिन हकीकत तो यह है कि इसकी कीमत इससे कहीं ज़्यादा है।
तुम ऐसा करो कि फला जौहरी के पास चले जाओ, वो तुम्हें इसकी पूरी कीमत दे सकेगा। चुनांचे वो नेक शख्स उस मोती को लेकर दूसरे जौहरी के पास पहुंचा और जब उसने भी इस कीमती मोती को देखा तो वो भी उसे देखकर हैरान रह गया और पूछने लगा कि तुम्हारे पास ये कहां से आया? तो साबित शख्स ने वही जवाब दिया कि हमें यह अल्लाह पाक की तरफ से रिज़्क़ अता किया गया है। जौहरी ने कहा कि इसकी कीमत कम से कम सत्तर हजार दिरहम है, बहरहाल सत्तर हजार दिरहम ले लो और ये मोती मुझे दे दो। तो जो लोग माल की मोहब्बत दिल में नहीं बिठाते हैं वही लोग सखावत जैसी नेमत से हिस्सा पाते हैं और अल्लाह पाक पर मुकम्मल यकीन रखने वाला कभी भी रुसवा नहीं होता है। तो doston, आज की इस video में बस इतना ही। तो इस video के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।